हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने channel study service online coaching में। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश अपकमिंग जो आपका medical और non medical का एग्ज़ाम आ रहा है tet का, जिसमें हमारे पास जो chemistry सेक्शन का आता है, इसमें थर्टी क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। तो मेनली यहाँ पे आज हम मोस्ट Important MCQ की बात करेंगे। तो सबसे पहले हमारा जो आपके पास करंटली जो आपका पुलिस कांस्टेबल का बैच है वो जो है वो स्टार्ट होने जा रहा है फिफ्टीन नवंबर से। तो जितने भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स होंगे वो जो है वो हमारा नीचे नंबर दिया गया है 7591046600 पे जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। Most important MCQ for TET medical as well as non medical chemistry section. तो सबसे पहला आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन आता है कि which of the following या फिर which isotope of hydrogen is radioactive in nature. तो सबसे पहले हमारे पास जो क्वेश्चन आया है कि which isotope of hydrogen is radioactive in nature, तो आपके पास ऑप्शन है प्रोटियम, ड्यूट्रियम, परऑक्साइड और ट्रिटियम। तो इसमें जो आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा which is tritium. आपके पास जो ट्रिटियम आपका आइसोटॉप होता है हाइड्रोजन का which is radioactive in nature. इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास कि which of the following non metal is conductor of electricity. हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन है ग्रेफाइट, सल्फर, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। तो इसमें आपके पास आपने ऐसा नॉन मेटल बताना है which is the conductor of, conductor means आपके पास जो कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता हो। तो यहाँ पे जो आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा which is option number A graphite. Graphite आपके पास यहाँ पे जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आपके पास कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी की जब हम बात करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी हमारे पास कब होती है, फ्लो ऑफ चार्ज मीन्स आपके पास जब फ्लो करते हैं चार्ज तो हमें इलेक्ट्रिसिटी जो है वो प्रोड्यूस होती है। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर थ्री है कि no new substance is formed. जब आपके पास कोई भी न्यू सब्सटेंस जो है वो फॉर्म नहीं होता है तो उस केस में क्या है हमारा जो उसको हम केमिकल रिएक्शन बोलेंगे या फिर केमिकल चेंज बोलेंगे या फिर फिजिकल चेंज बोलेंगे या फिर नन ऑफ दिस। तो इसमें हमारे पास जो करेक्ट आंसर हो जाएगा विच इज़ फिजिकल चेंज। यहाँ पे जब आपके पास कोई भी नया रिएक्शन जो है वो फॉर्म नहीं होता है, नया सब्सटेंस फॉर्म नहीं होता है, तो उसको हम क्या बोल देते हैं कि हमारे पास फिजिकल चेंज हुआ है। जब हमारा लाइक आपके पास मेल्टिंग ऑफ आइस की बात करें तो मेल्टिंग ऑफ आइस में आप क्या देखते हैं कि आइस से हमें वाटर मिलता है और वाटर से हमारे पास दोबारा आइस मिल जाती है। तो मीन्स आपके पास यहाँ पे क्या हुआ, कोई नया सब्सटेंस जो है वो नहीं बना। तो इट मीन्स फिजिकल में आपके पास स्टेट में चेंज आया, इसकी शेप में चेंज आया, बट हमारे पास नया सब्सटेंस जो है वो नहीं बना। दूसरी ओर जब हम केमिकल चेंज की बात करते हैं तो हमारे पास न्यू सब्सटेंस जो है वो फॉर्म होता है। लाइक आपके पास आप किसी कागज़ को जला रहे हैं तो हमारे पास जो उसको जलाने के बाद ऐश की फॉर्म में हमें क्या मिलेगा देखने को, न्यू सब्सटेंस जो है वो मिलेगा। तो इस तरह से हम इसको बोल सकते हैं कि जब आपके पास कोई भी नया सब्सटेंस जो है वो फॉर्म नहीं होता है तो उस केस में हमारा जो है वो फिजिकल चेंज हुआ। तो ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which of the following mineral is not needed by our body. Option है आपके पास कैल्शियम, आयरन, मरकरी और फास्फोरस। तो यहाँ पे आपके पास सभी को पता है कैल्शियम की कमी हो जाती है हमारे शरीर में, इट मीन्स हमारी बॉडी में कैल्शियम कहीं ना कहीं एग्जिस्ट करता है। इसी तरह आयरन हमारे हीमोग्लोबिन में जो हमें देखने को मिलता है और फास्फोरस हमारी बोन वगैरह जितनी भी फॉर्म होती है उसमें फास्फोरस जो है वो देखने को मिलता है। तो यहाँ पे उन्होंने नॉट पूछा है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो which is the correct answer, because mercury जो है हमारी बॉडी के लिए एसेंशियल नहीं है, it is should not needed for our body. तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी है mercury which is not important या फिर not needed for our body. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा कि oxidation number of carbon in acetic acid. आपने क्या करना है, ऑक्सीडेशन नंबर जो है वो फाइंड आउट करना है एसिटिक एसिड में। तो ऑप्शन है plus two, plus one, zero और माइनस टू। तो सबसे पहले आपको एसिटिक एसिड में सब एसिटिक एसिड का जो है वो फार्मूला पता होना चाहिए। तो आप सभी को पता है कि एसिटिक एसिड का जो केमिकल फार्मूला होता है C H three C O O H जो है वो रहता है। तो बेसिकली इसको मैं अनदर फॉर्म में किस तरह से लिख सकता हूँ, देखिए कार्बन हमारे पास वन और टू मॉलिक्यूल यहाँ पे कार्बन के हैं, हाइड्रोजन थ्री और वन, हाइड्रोजन फोर और ऑक्सीजन कितने हैं यहाँ पे टू, इस तरह से लिख सकता हूँ। तो यहाँ से हम मान के चलेंगे कि x जो है वो इसका ऑक्सीडेशन नंबर है, तो यहाँ से टू एक्स हो जाएगा प्लस आपके पास फोर प्लस वन आपके पास हाइड्रोजन के ऊपर चार्ज प्लस आपके पास दो ऑक्सीजन और माइनस टू इसके ऊपर चार्ज। तो यहाँ से देखिए टू एक्स प्लस फोर और माइनस फोर, प्लस फोर से माइनस फोर जाएंगे तो आपके पास two x is equal to zero और x is equal to zero. तो यहाँ से आपके पास जो ऑक्सीडेशन नंबर आएगा कार्बन का which is option number C आपका ज़ीरो। तो I hope सभी को वीडियो जो है वो पसंद आ रही होगी। तो अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आप चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और जिन्होंने लेट ज्वाइन किया है तो मैं उनको बताना चाहता हूं कि हमारा जो पुलिस कांस्टेबल का बैच जो है वो फिफ्टीन नवंबर से जो है वो स्टार्ट होने जा रहा है। तो जिसमें भी आप सभी जो है वो जितने भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स हैं वो जो है वो ईज़िली उसको जो है वो हमारा नंबर जो है वो आप सभी को पता है seven five nine one zero four six six double zero पे जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही हमारा व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और टेलीग्राम चैनल जो है वो हमारे पास study service के नाम से टेलीग्राम चैनल भी है, उस पर भी आप मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which acids is used in batteries of car and truck. तो I hope सभी को ये क्वेश्चन जो है वो आता होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चन है क्योंकि मैक्सिमम टाइम एग्जामिनर जो है वो इस क्वेश्चन को रिपीट करता है। तो I hope आप सभी को इसका आंसर जो है वो पता होगा। ऑप्शन है आपके पास नाइट्रिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड और आपके पास हाइड्रोक्लोरिक एसिड एच सी एल और एसिटिक एसिड। तो इनमें से आपके पास जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा which is Option number B sulphuric acid. जो आपकी बैटरीज होती है या फिर कार या फिर ट्रक्स की बैटरी की बात करें तो उसमें आपके पास सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो पाया जाता है। और आप सभी नोट करेंगे कि इस आपके पास सल्फ्यूरिक एसिड्स को किंग्स ऑफ एसिड्स के नाम से जाना जाता है, ऑयल विट्रॉल्स के नाम से जाना जाता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इन दोनों नाम्स को आपने याद रखना है, किंग ऑफ केमिकल एंड दूसरा है ऑयल विट्रॉल। और डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपका आंसर जो है वो सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो होना चाहिए उस केस में। अगर आपसे ह्यूमन स्टोमेच में पूछा जाता है, ह्यूमन स्टोमेच में आप सभी को पता है एच सी एल जो है वो पाया जाता है। और हाल ही में आपका एक एग्ज़ाम हुआ था एच पी फॉरेस्ट का, जिसमें भी हमारे से क्वेश्चन पूछा गया था, तो वहाँ पे भी उसका आंसर जो है वो एच सी एल होना था। इसके अलावा आप बात करें नाइट्रिक एसिड की, तो आप सभी को पता है रॉयल वाटर में जो है वो आपका नाइट्रिक एसिड जो है वो पाया जाता है। इसी तरह हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, group 16 element is called. It is the most important question for your examination point of view. यहाँ से क्वेश्चन जो है वो बन जाता है, तो मैं यहाँ पे सभी ग्रुप्स को डिटेल में जो है वो डिस्कस करूँगा। तो सबसे पहले देखिए ग्रुप नंबर 16 की जब हम बात करते हैं तो इनको किन नाम से जाना जाता है। ऑप्शन है आपके पास पिनकोजन, हेलोजन, नोबल गैसेस या फिर चलकोजन। तो देखिए यहाँ से सबसे पहले हम बात करते हैं हेलोजन की। तो हेलोजन आप सभी को पता होना चाहिए कि हेलोजन जो है वो ग्रुप नंबर हम किसको बोलते हैं, ग्रुप 17 को हम हेलोजन के नाम से जानते हैं। ग्रुप 18 को जो है वो नोबल गैसेस के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा पिनकोजन की बात करें तो इन मैक्सिमम स्टूडेंट्स को इसका पता नहीं होता है, तो आप सभी जो है वो लर्न कर लें कि ग्रुप नंबर जो आपके पास 15 होता है, 15 जो ग्रुप नंबर होता है उसको हम पिनकोजन जो है वो बोलते हैं। और बेसिकली हमारे पास जो ग्रुप 16 होता है वो होता है चलकोजन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी नोट करें, ग्रुप 18, ग्रुप 17, ग्रुप 15 और ग्रुप नंबर 16। ये अगर चार चीज़ें आपको अच्छे से याद है तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। तो I hope सभी को इतना क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास कि cinnabar is the ore of which. Cinnabar किसका ओर है? तो हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन है सोडियम, जिंक, मरकरी और सिल्वर। तो इसमें से आपके पास जो ऑप्शन नंबर सी आता है मरकरी, तो सिनेबार आपके पास मरकरी का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो और है, जिसका कि केमिकल फार्मूला होता है एच जी एस। तो आप सभी ने याद रखना है कि सिनेबार जो है वो किसका और है, मरकरी का। मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि और से एक क्वेश्चन जो है वो बनता है। तो I hope सभी ने अच्छे से जो है वो और को लर्न करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है calamine is the ore of. Calamine किसका और है? ऑप्शन है आपके पास कॉपर, निकल, मरकरी और जिंक। तो यहाँ पे जो आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा calamine is the ore of zinc. आपका जो कैलेमाइन होता है वो और होता है किसका, जिंक का। इसके साथ एक इंपॉर्टेंट आता है लेड का एक और होता है ग्लेना, उसको भी याद कर लें सभी। लेड का जो एक इम्पॉर्टेंट और जो है वो पूछा जाता है मैक्सिमम टाइम ग्लेना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर टेन कि which of the following metal is called metal of hope. इनमें से कौन सी मेटल ऐसी है जिसको मेटल ऑफ होप के नाम से जो है वो जाना जाता है? तो ऑप्शन है आपके पास प्लेटिनियम, आयरन, यूरेनियम और गोल्ड। तो जिन्होंने भी हमारी क्लासेस जो है वो अटेंड की होगी तो I hope उनको अच्छे से पता होगा कि मेटल ऑफ होप जो है वो किसको कहा जाता है। तो बेसिकली आपके पास इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो option number C uranium. Uranium को जो है वो मेटल ऑफ होप के नाम से जो है वो जाना जाता है। इसके साथ ही जब हम बात करते हैं प्लेटिनम की, तो प्लेटिनम को भी आपके पास एक अनदर नेम से जाना जाता है विच इज़ वाइट गोल्ड। याद कर लें सभी, कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि वाइट गोल्ड के नाम से जो है वो किसको जाना जाता है, तो आपके पास जो करेक्ट आंसर होगा विच इज़ प्लेटिनम. इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं यूरेनियम की। तो यूरेनियम आपके पास एज ए फ्यूल जो है वो वर्क करता है या फिर न्यूक्लियर रिएक्टर में जो है वो इसका काफ़ी यूज़ जो है वो देखने को मिलता है। इसके अलावा गोल्ड और आयरन आप सभी को पता है डेली लाइफ के मेटल है, तो इसके बारे में तो आप सभी जो है वो अच्छे से जानते हैं कि गोल्ड और आपका प्लेटिनम जो है हम इसका यूज़ कैसे करते हैं।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन कि who propose the pH scale, कि पीएच स्केल को किसने जो है वो प्रपोज किया है। ऑप्शन है ऑस्टवाल्ड, सोरेनसन, वोर या फिर मैक्सवेल। तो आपके पास ऑप्शन जो है वो चार दिए गए हैं, इसमें आपने मुझे बताना है कि पीएच स्केल जो है वो किसने इन्वेंट किया है, प्रपोज किया है। तो आपका जो बी ऑप्शन जो होगा which is the correct answer. तो थोड़ा सा मैं आपको पीएच स्केल के बारे में बताता हूँ। पीएच आपके पास पीएच स्केल एक आपके पास स्केल होता है जिसमें कि आपके पास वन टू फोर्टीन जो है वो नंबर रहते हैं, जिसमें हमारे पास सेंटर में जो है वो सेवन, जिस भी नंबर्स की पीएच वैल्यू जो है वो सेवन होगी वो न्यूट्रल जो है वो कहलाता है। लाइक आपके पास वाटर जो होता है वो न्यूट्रल जो है वो आता है, और जो आपके पास सेवन से छोटी जिन भी आपके पास सब्सटेंस की वैल्यू जो है वो आएगी वो एसिडिक इन नेचर जो है वो एसिड जो है और एसिडिक इन नेचर होंगे, और सेवन से बड़ी जब इस साइड जो है वो पीएच वैल्यू लाइज करेगी तो बेसिक इन नेचर जो है वो होंगे। तो मोस्टली हमारे पास पीएच स्केल एक ऐसी स्केल है वो किसी भी आपके पास सब्सटेंस की एसिडिक या फिर बेसिक नेचर को कंफर्म करने के बारे में हमें जो है वो इन्फॉर्मेशन देती है। तो ये था आपका पीएच स्केल। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कि what is the chemical name of dry ice. ये आपके पास बोर्ड वालों का मोस्ट आपके पास इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ से जो है वो मैक्सिमम टाइम इस क्वेश्चन को रिपीटेड क्वेश्चन है, काफ़ी टाइम जो वो पूछा जाता है कि सॉलिड जो आपके पास ड्राई आइस होता है उसका जो केमिकल नेम जो है वो क्या होता है। तो ऑप्शन है आपके पास beryllium, calcium sulphate, solid carbon dioxide या फिर सिल्वर नाइट्रेट। तो यहाँ पे जो आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा which is solid carbon dioxide. Most important है ये भी आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा which is solid carbon dioxide को हम किसके नाम से जानते हैं, ड्राई आइस। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which of the following metal store in kerosene oil. इनमें से कौन सी आपके पास मेटल है जिसको कि केरोसिन ऑयल में जो वो रखा जाता है due to its high reactivity. क्यों रखा जाता है? Because इसकी जो रिएक्टिविटी होती है वो हाई होती है विद वाटर और एयर के साथ। तो ऑप्शन है आपके पास zinc, sodium, कैल्शियम और मैग्नीशियम। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा which is sodium. तो सोडियम और आपके पास पोटेशियम आपके ऐसे मेटल है जो कि उनकी रिएक्टिविटी जो है वो काफ़ी हाई होती है, जिसकी वजह से उनको जो है वो केरोसिन ऑयल में जो है वो रखा जाता है, क्योंकि जब उनको एयर और आपके पास वाटर की कनेक्टिविटी में लाया जाता है तो वो आग जो है वो पकड़ लेते हैं, जिसकी वजह से इनको जो है वो केरोसिन ऑयल में जो है वो रखा जाता है। ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो क्वेश्चन है और मोस्ट रिपीटेड है, तो आप सभी को पता होना चाहिए। इसके अलावा रिएक्टिविटी सीरीज़ सभी जो है वो लर्न कर लें, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है रिएक्टिविटी सीरीज़ से। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके पास, royal water is also known as. Royal water के नाम से किसको जो है वो जाना जाता है? ऑप्शन है आपके पास soft water, hard water, rain water और एक्वा रिगिया। तो यहाँ से आपके पास जो ऑप्शन नंबर डी होगा which is the correct answer, because जो आपके पास रॉयल वाटर का अनदर नेम जो है वो किसका अनदर नेम है, एक्वा रिगिया को का ही अनदर नेम जो है वो रॉयल वाटर है। तो बेसिकली आपके पास ये रॉयल वाटर है क्या, तो जैसे हमारे पास प्लेटिनम हो गया या फिर हम गोल्ड की बात करें तो जितने भी हमारे पास ये हाई रिएक्टिविटी वाले जितने भी हमारे जो आपके एलिमेंट्स होते हैं, इसमें बेसिकली क्या होता है कि इनको, इनके ऊपर जो है वो अनरेलिवेंट पार्टिकल जो है वो इजीली आ जाते हैं। डस्ट पार्टिकल लाइक आपके पास जितने भी इनरेलिवेंट पार्टिकल होंगे उनको हटाने के लिए या फिर उनको दूर करने के लिए क्या होता है, इनके ऊपर गंदगी अनप्लीजेंट जो आपके पार्टिकल होते हैं उनको जो है वो हटाने के लिए इसको जो है वो रॉयल वाटर में जो रखा जाता है। तो रॉयल वाटर बेसिकली यही होता है, it is the mixture of H C L and H N O three. Mixture है आपके पास, दो कंपाउंड आते हैं इसमें, एक एच सी एल आता है, एक एच एन ओ थ्री आता है। तो इनकी भी रेशो होती है, थ्री पार्ट में आपके पास एच सी एल आता है और वन पार्ट में जो आपके पास एच एन ओ थ्री आता है। तो कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेशो क्या रहती है एच सी एल और एच एन ओ थ्री, तो आप सभी को पता होना चाहिए कि थ्री पार्ट जो है वो एच सी एल के होते हैं और वन पार्ट जो है वो किसका होता है, एच एन ओ थ्री का जो है वो रहता है। तो ये सारी प्रोसेस जो होती है वो रॉयल वाटर की लिए जो है वो होती है और बेसिकली इसमें इतनी इतनी कंपोजिशन जो है वो दोनों की रहती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी, क्योंकि यहाँ से जो है वो क्वेश्चन बनता है, रेशो के लिए क्वेश्चन बनेगा या फिर इन दोनों में से किसी एक का नाम जो है वो दिया होगा दूसरे का पूछ लेगा या फिर इसका अनदर नेम जो है वो पूछ लेगा।
इसके अलावा जो है हमारे पास जो लास्ट क्वेश्चन आता है कि what is the chemical name of vitamin E. अब देखिए विटामिन्स भी आपके पास बहुत ही इम्पोर्टेंट आपका कंसेप्ट है, तो I hope सभी को पता होगा कि विटामिन ई का जो है वो केमिकल नेम जो है वो क्या होगा। ऑप्शन है टोकोफेरॉल, कैल्सीफेरॉल, थायमिन और रेटिनल। तो आप सभी को पता है कि टोकोफेरॉल जो है वो इसका केमिकल नेम जो है वो रहता है विटामिन का। तो इसके लिए मैंने आपको एक इम्पॉर्टेंट ट्रिक भी बताई थी विटामिन के केमिकल नेम को याद करने के लिए, रथ एक टॉफ़ी। इस तरह से मैंने एक जर्नल से ट्रिक्स जो है वो बताई थी। तो विटामिन ए के लिए आर रथ से आपके पास रेटिनल, विटामिन बी के लिए आपके पास थाइमन और विटामिन सी के लिए आपके पास ए से एस्कॉर्बिक एसिड और आपके पास विटामिन डी के लिए कैल्सीफेरॉल, विटामिन ई के लिए टोकोफेरॉल और आपके पास विटामिन के के लिए आपके पास एफ से आ जाएगा विटामिन के का। तो इस तरह से आप जो है वो इसके लिए एक ट्रिक्स भी यूज़ कर सकते हैं विटामिन्स के केमिकल नेम्स को याद रखने के लिए। तो I hope सभी ने जो है वो वीडियो को एंजॉय किया होगा। तो आप सभी को अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और साथ में मैंने आपको पहले ही बताया कि एचपी आपके पास पुलिस कांस्टेबल का कोर्स जो है वो फिफ्टीन ऑफ नवंबर से जो है वो स्टार्ट होने जा रहा है। तो आपके पास नंबर है 7591046600 पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसी के साथ हम डेली जो है वो केमिस्ट्री के क्वेश्चन जो है वो करते रहेंगे। और साथ में अगर किसी को कोई इससे रिलेटेड दिक्कत आती है तो कमेंट में आप कमेंट बॉक्स में जो है वो कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप ऑफिशियल नंबर पे जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you for watching.